नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती, आपका मैं Sanskriti IAS प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। साथियों, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी गांव को सशक्त करने पर जोर दिया करते थे, इसीलिए उन्होंने ग्राम स्वराज्य की अवधारणा की थी। आरबीआई की अभी एक हालिया रिपोर्ट जारी की गई है और उस रिपोर्ट में पंचायत की स्थिति बताई गई है। यह बताया गया है कि किस तरह से पंचायत को अधिक और स्वायत्तता मिले, खास करके फंड मिले, तो किस तरह से वह सामाजिक आर्थिक लिहाज से और स्वास्थ्य के लिहाज से बेहतर परफॉर्मेंस करके दे सकती है। तो सरकार के समक्ष, और जब मैं सरकार की बात कर रहा हूं तो यहाँ पर केंद्र सरकार और तमाम राज्य सरकारों की भी जिम्मेदारी बन जाती है कि पंचायत का ध्यान किस तरह से रखा जाए। इस रिपोर्ट पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे और देखेंगे कि क्या-क्या पहलू इससे जुड़े हुए हैं। पंचायती स्वायत्तता से बेहतर होता ग्रामीण भारत का स्वास्थ्य, यानी कि भारत जो गांव का देश है इसे बेहतर करना है तो पंचायत को और अधिक स्वायत्तता देने की जरूरत है, ऐसा आरबीआई के रिपोर्ट के द्वारा कहा गया है। उससे पहले आपके लिए एक सूचना है, Sanskriti IAS के द्वारा एमपीपीएससी और आरपीएससी का फाउंडेशन कोर्स जारी कर दिया गया है। ये फाउंडेशन कोर्स जो होगा यह ऑनलाइन होगा। दोनों ही कोर्स 30 मार्च दिन के 12 बजे इसकी शुरुआत हो रही है। प्रथम 200 विद्यार्थियों के लिए फी में भारी छूट दिया जा रहा है। प्रिंटेड नोट्स के साथ जो है केवल बारह हजार नौ सौ निन्यानवे में और pdf नोट्स के साथ केवल 10,000 में ये कोर्स आपके लिए उपलब्ध हो जाएगा। ध्यान रखना है, ये प्रथम 200 विद्यार्थियों के लिए ही छूट दिया जाएगा। कोर्स में शामिल अगर विशेषताओं की बात करें तो 500 से अधिक घंटों की कक्षाएं आपको दी जाएगी। वैधता एक वर्ष कोर्स की होगी, आप इसे असीमित बार देख सकते हैं। नियमित क्लास टेस्ट होगा। विस्तृत जानकारी के लिए nine triple five one two four one two four पर कॉल करके या Sanskriti IAS के वेबसाइट पर विजिट करके आप जानकारी ले सकते हैं और यथाशीघ्र अपना नामांकन करा सकते हैं। न्यूज़पेपर की कटिंग पर अगर ध्यान दें, द हिंदू के खबर को लेते हैं, higher autonomy of panchayats lead to better health outcomes in rural India. ये डेटा आरबीआई के द्वारा कहा गया है। क्या क्या बातें इसमें कही गई है इसी रिपोर्ट पर हम स्टडी करेंगे। ये जो हमारा पूरा बातचीत का आधार होगा आरबीआई का, यही रिपोर्ट होगा। 24 जनवरी 2024 को पंचायती राज संस्थाओं का वित्त, इस नाम से एक रिपोर्ट जारी हुआ था, तो ये आपके लिए ध्यान रखना जरूरी है। पंचायती राज संस्थाओं का वित्त शीर्षक से भारतीय रिज़र्व बैंक ने एक रिपोर्ट जारी की थी। रिपोर्ट में कहा गया था कि पंचायतों का राजस्व का केवल एक प्रतिशत करों के माध्यम से प्राप्त होता है और शेष राजस्व के लिए वो क्या करते हैं, सरकार की तरफ देखते हैं, केंद्र सरकार की तरफ भी देखते हैं और राज्य सरकार की तरफ देखते हैं कि वहां से उन्हें राजस्व की प्राप्ति हो जाए ताकि वो अपना काम धाम अच्छे से कर सके। रिपोर्ट में पंचायतों के लिए अधिक स्वायत्तता और स्थानीय नेताओं को सशक्त करने की बात की गई है। यानी कि यदि आपको लोकतंत्र को मजबूत करना है, यदि आप चाहते हैं कि ग्रामीण भारत का स्वास्थ्य बेहतर हो सके, आप चाहते हैं कि ग्रामीण भारत में शिक्षा का स्तर बेहतर हो सके, तो आपको पंचायत को अधिक मजबूत करना होगा। साथ ही जो स्थानीय नेता है उनको अधिक सशक्त करना होगा ताकि वे अपनी समाज की मुखर आवाज बन सके। उद्देश्य यह है कि पंचायतों की अधिक स्वायत्तता से बेहतर शासन और बेहतर परिणाम प्राप्त हो पाएंगे। आरबीआई की रिपोर्ट में क्या कहा गया है देखिए, इस शब्द पे ध्यान दीजिए, उच्च वित्त हस्तांतरण वाले राज्यों में विभिन्न क्षेत्रों में बेहतर परिणाम देखने को मिले हैं। इसके कहने का तात्पर्य है कि वे स्टेट, वे राज्य जिन्होंने अपने यहाँ के पंचायत को अधिक फंड दिया, अधिक स्वायत्तता दी, वहां से फंड रिलीज किया, उन स्टेट में अधिक काम देखने को मिला इन इन क्षेत्रों में। किन किन क्षेत्रों में? तो स्वास्थ्य के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, बुनियादी ढांचा के विकास यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की जा रही है, पंचायत में बिजली लगाने का काम हो रहा है, खेतों में सिंचाई का काम चल रहा है, रोड बन रहा है, इन सब चीजों में वे सारे पंचायत अच्छा करके दिखाएं, जल आपूर्ति को लेकर के और स्वच्छता को लेकर के। अब कौन कौन से पंचायत हैं और उन पंचायतों के स्टेट के बारे में हम देख लेते हैं कि कौन से राज्य के द्वारा हस्तांतरण बेहतर किया गया है। यहां अगर आप देखेंगे तो यहां हेल्थ का आंकड़ा दिखाया गया स्कोर में सबसे बेहतर प्रदर्शन यहां पर करता हुआ आपको चंडीगढ़ नजर आता है। चंडीगढ़ जो है एक यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। तो चंडीगढ़ के द्वारा ये देखा गया है कि बेहतर काम किया गया है। दूसरे नंबर पे देखिए यहाँ पर केरला भी नजर आएगा आपको, कर्नाटक नजर आएगा, तमिलनाडु नजर आएगा। ये सभी ऐसे स्टेट हैं जो कि बेहतर काम कर रहे हैं। बेहतर काम करने का तात्पर्य क्या है कि राज्य सरकार के द्वारा फंड अधिक दिया जा रहा है पंचायतों को और अधिक स्वायत्तता दी जा रही है पंचायत को। पंचायत को यह कहा जा रहा है कि आप अपना काम खुद से कीजिए और बेहतर तरीके से कीजिए। और पंचायत को जब छूट दी गई तो यह देखा गया कि स्थानीय नेताओं ने अपने काम को बेहतर ढंग से किया है और इन क्षेत्रों में, ये सारे जो क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में बेहतर परिणाम देखने को मिले हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। रिपोर्ट कहता है कि पंचायती राज संस्थाओं को लगभग पंचानवे प्रतिशत राजस्व केंद्र और राज्य सरकारों से मिलने वाले अनुदान से प्राप्त होता है, यानी कि उसका अपना राजस्व जो है वो बेहद कम हो जाता है। वित्तीय स्वायत्तता का स्तर सीमित देखने को मिल रहा है। पंचायती राज्य के राजस्व स्रोत के रूप में संपत्ति कर, शुल्क और जुर्माने जैसे कुछ ही स्रोत हैं जिस पर वह निर्भर है। यहीं से उसका राजस्व कर प्राप्त होता है जो कि एक प्रतिशत से भी कम है अगर पंचायत के लिहाज से देखें। ये आरबीआई की रिपोर्ट के द्वारा कहा जा रहा है। राजस्व वर्ष 2022-23 में कुल राजस्व में केवल एक दशमलव एक प्रतिशत का ही योगदान इसका रहा है। उच्च हस्तांतरण स्तर वाले राज्यों में बेहतर सामाजिक आर्थिक परिणाम देखने को मिले हैं। तो यहां पर एक और डेटा हम देखेंगे, एक और आंकड़ा देखेंगे कि वे राज्य जिन्होंने पैसा अच्छे से ट्रांसफर किया है, पंचायतों को अधिक स्वायत्तता दी है, वहां पर उन सभी स्टेट में उनके पंचायतों में सामाजिक और आर्थिक परिणाम भी बेहतर देखने को मिला है। तो ऐसे स्टेट कौन से हैं जरा आप यहाँ पर देखिए। यहाँ अगर आप देखेंगे तो केरला, महाराष्ट्र, एमपी, उत्तराखंड, उड़ीसा, ये ऐसे स्टेट हैं जहां पर पंचायतों को अधिक स्वायत्तता दी गई है, अधिक फंड दिया गया है। और ये सभी स्टेट जो है यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दोनों ही क्षेत्र में सामाजिक भी और इसके अलावा आर्थिक भी, दोनों ही फील्ड में अच्छे परिणाम इन स्टेट ने दिया है। बाकी स्टेट में काम करने की ज्यादा जरूरत बताई गई है। पंचायतों के राजस्व में देरी का एक कारण क्या है? राज्य वित्त आयोग की स्थापना में विलंब का होना है। इसलिए समय पर यदि राज्य वित्त आयोग का स्थापना नहीं हो पाएगा तो फंड का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो पाएगा। वित्त आयोग क्या कहती है?
फंड का डिस्ट्रीब्यूशन करती है। जो भी कर संग्रह होता है उसके आधार पर देखती है कि राज्य को कितना देना है, अगर पंचायत को देना है तो सिफारिश करेगी कितना किस पंचायत को दीजिए। तो यदि यहां पर समझ लीजिए कि राज्य वित्त आयोग की स्थापना में ही विलंब हो जाएगा तो जो ध्येय है इसका वह सही समय पर पूरा नहीं हो पाएगा। इन आंकड़ों के प्रावधान से पंचायतों में राजकोषीय पारदर्शिता और जवाबदेही बढ़ेगी। किन आंकड़ों से? ये जो आरबीआई का रिपोर्ट है, ये जो आंकड़े दिए गए हैं इसके माध्यम से कहा जा रहा है, और पंचायतों में सशक्तिकरण को बढ़ावा मिलने की भी बात की जा रही है। अब पंचायती राज संस्थाओं के वित्त के स्रोत क्या हैं जरा देख लेते हैं। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के अनुसार ये जो संशोधन है ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। इसके साथ साथ आपको चौहत्तरवां संविधान संशोधन भी पढ़ना चाहिए, एक पंचायत के लिए एक नगर निकाय के लिए, ठीक है, दोनों ही इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के लिहाज से। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के अनुसार पंचायती राज संस्थाएं अनुच्छेद 243 एच के तहत कुछ टैक्स वगैरह लेती है, यहीं से इनका जो है कर प्राप्त होता है, जैसे कि कर, शुल्क, टोल लगाने, एकत्र करने और आवंटित करने का इनको अधिकार प्राप्त हो जाता है। केंद्रीय वित्त आयोग जो है अनुदान कर हस्तांतरण और राज्य सरकार से प्राप्त अनुदान के हिसाब से इनका काम ये चलता है। पंचायती राज संस्थाओं के समक्ष राजस्व सृजन में चुनौतियां क्या क्या आ रही है इसको हम देखते हैं, ठीक है, कि आखिर ये क्यों नहीं अपने, मैंने पहले भी कहा कि आरबीआई की रिपोर्ट कहती है कि एक दशमलव एक प्रतिशत तक ही अपना राजस्व इकट्ठा कर पाते हैं, बाकी के लिए इनको केंद्र पे और राज्य सरकार के अनुदान पर निर्भर रहना पड़ता है। तो आखिर इन ऐसी चुनौतियां क्या आ रही है? देखिए, सीमित कर आधार इनका है। एक तो हो जाएगा पंचायत में देखते हैं कहीं मेला अगर लगता है, रोड टैक्स बहुत कम ही इनका होता है, पुल पुलिया का होता है, बहुत कम जुर्माने वगैरह से आते हैं, तो इस वजह से इसका जो कर का आधार है वो काफी सीमित है। प्रशासनिक बुनियादी ढांचे की कमी है। भारत में बहुत सारे पंचायत ऐसे हैं जहां पर पंचायत भवन तक नहीं है, तो फिर वहां किस तरह से काम हो पाएगा, यह भी एक कमी है। प्रशिक्षित कर्मचारियों की कमी है। यहाँ पर जब प्रशिक्षित कर्मचारियों की बात की जा रही है तो दो स्तर पर देखना होगा। एक तो जो प्रशासनिक कार्य होता है उनको करने में दक्षता की कमी है, और दूसरी बात आजकल जो आ गई है वह है तकनीक के ज्ञान की कमी है। अगर तकनीक का ज्ञान नहीं रहेगा तो जाहिर सी बात है सभी काम आजकल डिजिटल माध्यम से हो रहा है, फिर वहां पर जल्दी काम नहीं हो पाएगा, यह समस्या भी देखा जा रहा है। स्थानीय कर राजस्व के लिए अस्पष्ट दिशा निर्देशों का कमी भी है। विभिन्न राज्य सरकार के अलग-अलग दिशा निर्देश हैं और उसके लिहाज से भी स्पष्ट रूप से पंचायतों को चीजें नहीं बताई गई है, गाइडलाइंस क्लियर नहीं है राज्य सरकारों के द्वारा। तो यह भी देखा गया है कि इस वजह से जवाबदेही में भी कमी रहती है और यहाँ पर पारदर्शिता में भी कमी देखा जा रहा है। तो आरबीआई का यह रिपोर्ट कहता है कि यदि आपको पंचायत को सेहत को सही करना है, सरकार को ये अगर करना है कि आपको विकसित भारत बनना है, जैसा भारत सरकार कह रही है कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत एक विकसित राष्ट्र बन जाएगा, तो आपको पंचायतों को अधिक सशक्त करना पड़ेगा। और पंचायतों को अधिक सशक्त करने का मतलब है सामाजिक आधार तो मजबूत करना ही पड़ेगा, इसके अलावा आर्थिक आधार भी मजबूत करना पड़ेगा। यानी कि कह सकते हैं यहां पर आप समृद्धि आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास दोनों ही पहलुओं पर ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ पर आपको शिक्षा, स्वास्थ्य, पानी, बिजली, जीवन की गुणवत्ता, इन सभी पर ध्यान देना पड़ेगा और यह भी देखना पड़ेगा कि पंचायत की आमदनी बढ़े, वहां के लोगों की आमदनी बढ़े। ठीक है, तो ये पूरा डिबेट है, इस पर विस्तार से आप और भी पढ़ सकते हैं। ढेर सारे अब आर्टिकल आपको इस पर देखने को मिल जाएंगे आरबीआई के इस रिपोर्ट के बाद। संभावित प्रश्न इस पर है, एक प्रीलिम्स का प्रश्न है, इसका जवाब मैं नहीं दूंगा, जवाब आपको देना है। पंचायती राज संस्थाओं से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हाल ही में पंचायती राज संस्थाओं का वित्त शीर्षक से भारतीय रिज़र्व बैंक ने एक रिपोर्ट जारी किया है। हमने चर्चा किया है कि क्या सही है क्या गलत है। अब देखिए, रिपोर्ट में उच्च हस्तांतरण वाले राज्यों में पंचायती राज संस्थाओं के बेहतर सामाजिक आर्थिक परिणाम देखने को मिल रहे हैं। कौन सा कथन गलत है यह आपको बताना है। इसके आधार पर चार विकल्प दिया गया है, जो भी विकल्प आपको सही लगे उसका चयन करके आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। मैं उम्मीद करता हूं कि आज जिस टॉपिक पे हमने बात की है वह आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। इस लेक्चर पर आपके क्या विचार हैं, अपने विचार से हमें जरूर अवगत कराएं। किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.